आज ही CAPF AC mentors को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशंस एंड वीडियोस के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
हेलो गाइस, स्वागत है आपका CAPF AC mentors में और मैं हूं Janardan, A I R one sixty seven two thousand eighteen batch, I T B P Maharashtra and currently working in Air India. Today we are going to discuss about the history strategy. ठीक है, हिंदी में ही शुरू करेंगे कि हिस्ट्री की स्ट्रैटेजी डिस्कस करेंगे। जैसे ही बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की थी हिस्ट्री के लिए कौन सी स्ट्रैटेजी प्रेफर करें हम। देखो, पहली बात तो कोई स्ट्रैटेजी अल्टीमेट नहीं होगी। कोई स्ट्रैटेजी आप बना लो कि वो फिक्स होगी और कोई फार्मूला वो फिक्स होगा, उससे आप निकल जाओगे, वो नहीं होगा। आपको चॉइस करना पड़ेगा, कोई आपको सिलेक्ट करने पड़ेंगे कुछ बुक्स और उस पर ही रहना पड़ेगा कॉन्फिडेंट कि हाँ ये बुक्स है, इतने इतने मैंने सिलेक्ट कर लिए हैं जो भी एनालिसिस है, और इस पर ही मैं अभी पेपर दूंगा। क्योंकि हिस्ट्री के लिए बहुत सारे बुक्स है, यूपीएससी के लिए भी लो, लोगे तो भी बहुत सारे बुक्स मिल जाएंगे मार्केट में, तो आपको इतने फॉलो नहीं करने हैं। और जनरल जो है पर, जनरल परसेप्शन जो है वो सारे टॉपर्स यही बताएंगे कि स्पेक्ट्रम का बुक जो है बहुत सही है। मैं भी वही बताऊंगा कि स्पेक्ट्रम का बुक बहुत अच्छा है। तो हम फिर भी मैं डिटेल में बताऊंगा कि और कौन-कौन से बुक्स है जो थोड़ा-थोड़ा उसमें से जो इम्पोर्टेंट है, जहाँ से क्वेश्चंस आते हैं डायरेक्टली यूपीएससी में, वो भी आप पढ़ लीजिए। ठीक है, पहले तो मैं बात करूँगा फ्रेशर्स की। ठीक है, फ्रेशर्स के लिए बात करूँगा। आ, उसके बाद फिर जो एक दो साल से पढ़ रहे हैं और जिनकी अच्छी साल अच्छी पढ़ाई हो गई है उनके लिए एडवांस प्लान बताऊंगा। फ्रेशर्स जो छः महीने के अराउंड या आठ नौ महीने से पढ़ रहे हैं उनके लिए बताऊंगा। मॉडर्न इंडिया के लिए आप स्पेक्ट्रम फॉलो करिए, उसके बाहर कुछ भी मत पढ़िए। उसको ही ठीक से आपको तीन या चार बार रिवाइज करना है। उसमें भी एट एटीन फिफ्टी सेवन के जो आगे है वो वाला टॉपिक थोरोली करना है और उसका ज़्यादा रिविजन्स करना है। उसके आगे वाला टॉपिक्स आप कुछ भी सिलेक्टिव रह सकते हो, और उसके 1857 के बाद आपको ठीक से पढ़ना है और उसके रिविजन ज़्यादा करने हैं। उसके साथ साथ ही प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन सॉल्व करो CAPF C S C के, उससे आपको हेल्प होगी। इससे बाहर जाओ ही नहीं आप, ठीक है। आप फ्रेशर्स हो, आप जो भी है स्पेक्ट्रम को ही ठीक से रिवाइज करो और ठीक से पढ़ो इसको। बाकी ज़्यादा सोर्सेज करोगे तो वो आपको कुछ याद नहीं रहेगा। ठीक है, एंशिएंट और मेडिवल, मेडिवल के लिए आपके पास अभी टाइम भी नहीं है। अगर आप जनवरी से या दो तीन महीने पहले से स्टार्ट किया हो, अगर मान लो एन सी ई आर टी पढ़ भी लेते हो तो उसको रिवाइज़ नहीं कर पाओगे ठीक से। ठीक है, एन सी ई आर टी को एटलीस्ट तीन या बार तो भी आपको रिवाइज़ करना पड़ेगा। हर एक की I Q अलग होती है, वो अलग बात है, पर मेरे हिसाब से एटलीस्ट तीन बार तो भी पढ़ना पड़ेगा, तभी आपको ठीक से वो समझ में आएगा। तो एंशिएंट और मेडिवल के लिए मैंने ये बुक सजेस्ट की है कि अरिहंत मैकबुक की बुक है, जो कि दस दस पंद्रह पंद्रह पेजेस है, वो पढ़ लोगे, उसमें अच्छा खासा डिटेल में दिया है। ऐसा नहीं है कि एन सी ई आर टी में जो है वो वही शॉर्ट शॉर्ट नोट्स में कर कन्वर्ट करके दे दिया है वहाँ पे, वो कर लीजिए और कुछ कीवर्ड्स गूगल कर लेना, बस इतना ही करना है। एंशिएंट मेडिवल के वैसे ही क्वेश्चंस बहुत टफ आते हैं जो पढ़ के भी सॉल्व नहीं हो पाते हैं। तो मॉडर्न इंडिया पे आप फोकस करिए, मॉडर्न इंडिया के आपके जो भी क्वेश्चंस हो वो ज़्यादा से ज़्यादा एक्यूरेट हो, ज़्यादा से ज़्यादा करेक्ट हो और उस पर ही आप स्कोर करने की कोशिश करिए अभी, ठीक है। अगर आपका ठीक से हो जाता है मॉडर्न इंडिया तो एंशिएंट के लिए और मेडिवल के लिए थोड़ा थोड़ा आप दूसरे बुक से भी पढ़िए, मतलब एन सी ई आर टी से। पर अभी तो मैं अरिहंत मैकबुक ही आपको सजेस्ट करूँगा, उसके देखो कुछ पेजेस मैंने डाले हैं जो अच्छे खासे दिया है उस पर, ठीक है। तो ये आप देख लेना और बाहर भी मार्केट में देख लेना एक बार, ठीक है। अभी एडवांस के लिए, ठीक है, जो, जो जिन लोगों का स्पेक्ट्रम तीन या चार बार हो चुका है और उनको लगता है कि मैंने स्पेक्ट्रम ठीक से पढ़ लिया है, अभी मैं स्पेक्ट्रम से मुझे कुछ भी पूछ लो मैं, मैं दे सकता हूँ आंसर, एक रिवाइज एक रिवीजन करके भी मैं पेपर को जा सकता हूँ, ठीक है। तो इतना उनका हो गया है, स्पेक्ट्रम बेस बन गया है। तो मॉडर्न इंडिया के लिए स्पेक्ट्रम हो गया, उसके साथ साथ अभी उनको मॉडर्न इंडिया की जो एन सी ई आर टी है वो एन सी ई आर टी फॉलो करनी है। उसके बस तीन चैप्टर्स फॉलो कर सकते हो आप, ठीक है। मैं यही रिकमेंड करूँगा कि तीन चैप्टर्स, बाकी भी बहुत सारे चैप्टर्स है, ये तीन चैप्टर्स इंपॉर्टेंट लगे मुझे, जिस जहाँ से क्वेश्चंस आते हैं यूपीएससी में, जो बाकी बुक्स में इतना ठीक से कवर नहीं होता है, क्योंकि जो भी यूपीएससी क्वेश्चन बनाती है वो एनसीईआरटी से बनाती है, तो यहाँ से ही पढ़ने से अच्छा होता है कि डायरेक्टली वैसे के वैसे पढ़ने को मिलता है हमें, ठीक है। तो चैप्टर जो है मॉडर्न इंडियन एनसीईआरटी के लिए पहला चैप्टर है, मतलब chapter number three, the structure of government and the economic policies of the British empire in India, ठीक है। ब्रिटिश पॉलिसी, ब्रिटिश, ब्रिटिशों की इकोनॉमिक पॉलिसीज़ क्या थी, तो वो जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ थी बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी जगह पे इतने ठीक से नहीं दिया होता है, तो यहाँ पे दिया है, यहाँ से क्वेश्चंस भी आते हैं, ठीक है। रेलवे का क्वेश्चन आया था तो वो यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। उसके बाद development of means of transport and communication इसी चैप्टर में है, लैंड रेवेन्यू पॉलिसीज़ भी इसी चैप्टर में है, ठीक है। और दूसरा जो चैप्टर होगा chapter number four, administrative organisations and social cultural policies, ठीक है। इसमें आएगा civil services, army, police, judicial organisation, the rule of law, equality before law, social and cultural policy, humanitarian measures, spread of modern education, ठीक है। ये सारे टॉपिक्स चैप्टर फोर में कवर हो जाएंगे। चैप्टर एट क्या है, economic impact of the British rule, ठीक है। ये जो है वो चैप्टर में होगा कि disruption of the traditional economy कैसे हुई थी, जो अपने इंडियन आर्टिसंस थे और क्राफ्ट्समैन थे उनका उन, उन, उनकी जो लाइवलीहुड थी वो कैसे डिस्ट्रॉय हुई थी, improve impoverishment of the peasantry, ruin of old zamindars and rise of new landlordism, ठीक है। तो ये सारे अच्छे अच्छे टॉपिक्स इसमें कवर किए गए हैं। तो ये modern India new modern India old NCERT है, इसमें से ये तीन चैप्टर आप कर सकते हो, ठीक है। ये नहीं होगी तो फिर कोई आप, आपको नेट में मिल जाएगी कहीं ना कहीं, या Telegram पे मिली जाएगी, डाउनलोड कर लेना। सेकंड है प्लासी टू पार्टीशन, ठीक है। प्लासी टू पार्टीशन में से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। एक एग्जांपल देना चाहूँगा मैं, जैसे मैंने question previous year questions analysis की सीरीज शुरू शुरू की है, उसमें मैंने बताया है कि कैसे डायरेक्टली क्वेश्चंस आते हैं, तो आप देख सकते हो वो वीडियोस और उसमें से आपको पता चल जाएगा कि इस बुक की भी इंपॉर्टेंस कितनी है। पर फिर भी पूरा बुक नहीं पढ़ना है हमें, 106 या 110 पेजेस के आसपास अपने अपने को पढ़ने का है। ये बुक जो है पढ़ने को आपको इतनी मुश्किल नहीं होगी, क्योंकि स्पेक्ट्रम जैसा नहीं है ये, एक जैसा होता है स्टोरी टाइप बुक है, तो पढ़ने के लिए मज़ा आता है और जल्दी जल्दी ख़त्म होता है। स्पेक्ट्रम टाइप नहीं है जो काम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए है। तो 106 पेजेस है, उसमें से क्या क्या पढ़ना है वो बताता हूँ अभी। देखो उसमें से ये सात टॉपिक्स है, extracting land revenue, the apparatus of rule, the empire and economy, ठीक है। इकोनॉमी और एम्पायर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं डायरेक्टली। यहाँ पे आपके जो है ना ये जो टॉपिक्स है यहाँ पे दिए है, moderates and economic nationalism, civil disobedience movement, the act of 1935, the paper federation, quit India movement, ये टॉपिक्स आप ऑलरेडी स्पेक्ट्रम में भी पढ़ चुके हो और और कहीं भी अपने क्वेश्चंस देख चुके हैं। पर यहाँ पे पढ़ने से क्या होगा, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। जो भी और भी कोई पर्दे के पीछे वाले कन्वर्सेशंस होते हैं वो यहाँ पे दिए हुए होते हैं, तो यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो ये पढ़ लेना अगर आपको कंफर्टेबल लगे तो, ठीक है। ये हो गए तीन सोर्सेस मॉडर्न इंडिया के लिए। स्पेक्ट्रम हो गया पहले, स्पेक्ट्रम के साथ modern Indian India NCERT, Plassey to partition, फिर लूसेंट आता है। लूसेंट में क्या करोगे, लूसेंट में ज़्यादा कोई रोल नहीं है, दो तीन पेजेस है जो कि फैक्ट्स पढ़ने के लिए करने हैं हमें, दो तीन पेजेस, ठीक है। फैक्ट्स फैक्ट्स भी ज़रूरी होते हैं। तो लूसेंट में से क्या क्या करोगे, ये देखो, facts about Mahatma Gandhi, important places, important foreign travellers, इनको गूगल कर लेना, इंपॉर्टेंट फॉरेन ट्रैवलर्स को, ठीक है। तो आपको आइडिया मिल जाती है, जो ये फॉरेन ट्रैवलर्स होते हैं उन्होंने कुछ ना कुछ राइटिंग की होती है और उससे इंडियन सोसाइटी में उस टाइम पे क्या क्या हो रहा था उसका उन, उन्होंने एक्सप्लेनेशन दिया हुआ होता है, तो हमें आइडिया लग जाती है। फेमाइन कमीशंस हो गए, इकोनॉमिक कमिटीज़ हो गई, एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटीज़ हो गई, ये सारा फैक्चुअल डेटा यहाँ पे मिल जाएगा। ज़्यादा नहीं है, चार पाँच पेजेस है, वो कर लेना, ठीक है। लूसेंट भी हो गया। उसके बाद अभी आएंगे गूगल। गूगल पे क्या करना है हमें, गूगल का इस्तेमाल कैसे करना है, ठीक है। उसके बाद न्यू एन सी ई आर टीज, उसका इस्तेमाल करना है या नहीं। गूगल गूगल पे जाओगे तो पहले मैं ये स्ट्रांगली सजेस्ट करूंगा कि गवर्नर जनरल्स एंड वाइसरायज है, किसी बुक पे डिपेंड मत रहिए, गूगल पे जाइए, इनके विकीपीडियाज पढ़िए और कहीं पे मिले तो इनका पढ़िए, क्योंकि इससे आपको पूरा जो कॉलोनियल इंडिया है उसकी पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। और ये, ये कनेक्टेड ही होते हैं हर जगह पे, तो इससे आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे ठीक से, और उससे आपको फिर कनेक्ट, कनेक्ट कर सकते हो हर, हर एक टॉपिक आप, ठीक है। तो इनको गूगल करना ज़रूरी है, विकीपीडिया पे जाओ या कहीं और आपको कहीं इन्फॉर्मेशन मिले अच्छी से, इनसे जितना पढ़ सकते हो पढ़ लो, इससे नोट्स बना लो शॉर्ट्स, ठीक है। तो इनके बारे में क्वेश्चंस आते ही रहते हैं घुमा फिरा के, और इनके कार्यकाल में क्या क्या हुआ है, ठीक है। क्वेश्चंस देख लेना प्रीवियस ईयर्स के, जैसे अपनी सीरीज चालू है उसमें भी आएंगे ये जहाँ जहाँ मिलेगा, ठीक है। गूगल पे दूसरा क्या करना है कि ये है सिलेक्टिव इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ है, ठीक है। जैसे पंडित, पंडित, पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर हो गए, ऐसे ही बहुत सारे हैं, ठीक है। राजा राम मोहन राय हो गए, और तो और हो गए महात्मा गांधी जी हो गए, लोकमान्य तिलक हो गए। इनके बारे में थोड़ा सा कभी भी फ्री टाइम मिल जाए तो गूगल कर लेना और पढ़ लेना क्या है। ऐसे नहीं कि पढ़ाई के लिए ही, पर एक रहता है कि ठीक है कुछ क्वेश्चंस में एक आध लाइन बाहर से आ जाती है कहीं से, वो बुक्स पे नहीं हो तो आपने कहीं गूगल पे पढ़ा हो तो आप कुछ कनेक्ट कर सकते हो उस लाइन को, ठीक है। फेमस रिवोल्ट्स हो गए, उसके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लेने का। गवर्नमेंट्स ऑफ इंडिया एक्ट्स हो गए, उसका भी, उसका तो ठीक ही दे ही दिया है, पॉलिटी के बुक में भी दिया है पहले चैप्टर में। उसके बाद, अ, इसमें भी आप पा-, प्लासी टू पार्टीशन में भी, अ, पढ़ सकते हो, और प्लासी टू पार्टीशन का बुक आपको मिल जाएगा, ठीक है। कहाँ पे आपको मिलेगा वो, अ, पीडीएफ मिल जाएगा, गूगल पे या Telegram पे डालोगे ना ऊपर तो पीडीएफ मिल जाएगा। कई, कई मतलब आपको, अ, ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है इन बुक्स को, ये मिल जाएंगे आपको। तो ये गूगल पे ये इतना कर लेना। न्यू एनसीईआरटी के देखो कॉस्ट बेनिफिट बहुत कम है फ्रेशर्स के लिए, तो मैं नहीं बोलूँगा अभी, क्योंकि 2018 जो था वो एक्सेप्शन था, और वो क्वेश्चंस भी देखो कि वैसे थे कि अगर आपने पढ़ी भी होती तो भी गलत करने के चांसेस ज़्यादा ही थे वहाँ पे, ठीक है। तो सिलेक्टिव रहना ही पड़ेगा हमें एट, एट दी एंड, और थोड़ा थोड़ा रिस्क लेके ही चलना पड़ेगा। जो जितने बुक्स आपने सिलेक्ट किए अभी, इससे आप अच्छी स्ट्रेटजी बन जाती है और अच्छे अच्छे खासे क्वेश्चंस आप कर पाओगे, ठीक है। अब लास्ट में आ जाता है कि जितने क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सकते हो HISTORY के प्रीवियस ईयर्स से, यूपीएससी के पेपर्स जो भी हो, वो बार-बार सॉल्व करिए, उससे आपके, अ, नॉलेज में जो है इम्प्रूवमेंट होगी और एनालिटिकल स्किल्स और प्रेशर हैंडलिंग बढ़ेगी आपकी क्वेश्चन सॉल्व करने से, और कंटिन्यूस प्रोसेस रखिए। तो लास्ट में that's it, यही कहूँगा कि read, solve questions, revise it, ठीक है। यही फॉर्मूला होता है, सब लोग बताएंगे। और अभी मैंने, मैंने ये मेरे हिसाब से बताई है, मेरा जो भी एक्सपीरियंस है 4-5 साल का, और उसके हिसाब से मैंने बताया कि ये बुक्स आपको पढ़नी चाहिए CAPF के लिए। बाकी तो आप, आप खुद कम-, खूब, खूब सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। खूब आप, आ, आ, बा-, अदर जो टॉपर्स है उनकी आप, अ, स्ट्रैटेजी देख सकते हो और सुन सकते हो, और उससे आप भी डिसाइड कर सकते हो। तो जो कंफर्टेबल, कंफर्टेबल लगे आपको वो आप सिलेक्ट करिए। ऐसा कोई नहीं कि वन फार्मूला नहीं है इसके लिए, अलग-अलग फार्मूलेज होते हैं, अलग-अलग स्ट्रैटेजीज होती है अलग की, ठीक है। तो लास्ट में आपको आ, किसी बुक्स पे मतलब कोचिंग मटेरियल्स पे डिपेंड नहीं रह सकते आप, स्टैंडर्ड बुक्स है उसमें से कुछ कुछ हिस्से जो है वो पढ़ने पड़ते हैं। मैंने इतने निकाल दिए, मेरे हिसाब से इतना सही था। तो बाद में ज्योग्राफी और ज्योग्राफी की बना दूंगा, पॉलिटी की तो ज़रूरत नहीं है कैसे करना है, ठीक है। ज्योग्राफी, साइंस की और एनवायरनमेंट की वो बाद में सीरीज, अ, बाद में लेक्चर्स लेके आऊँगा मैं, ठीक है। Thank you, जय हिंद।